दोस्तों, आज का मकान जो है वो भी काफ़ी शानदार है और अंदर से आप देखेंगे तो डिज़ाइन काफ़ी अच्छा है और आसपास का एरिया देख लीजिए, काफ़ी अच्छी फैमिली यहाँ पे ऑलरेडी रह रही है दोस्तों। दो रास्तों पे ये मकान आपको मिल जाता है और फ्रंट डोर आप देख पा रहे हैं, काफ़ी बड़ा फ्रंट डोर मिल जाता है। दोस्तों, वीडियो लाइक करके ज़रूर जाएँ, तभी हमें थोड़ा सपोर्ट मिलेगा, हमें लगेगा कि आपको वीडियो अच्छी लग रही है और क्योंकि वीडियो को लाइक करने का कोई ऐसा पैसा नहीं लगता है। आपको पसंद आती है हमारी मेहनत तो लाइक करके ज़रूर जाएँ दोस्तों। बाकी आप देख पा रहे हैं, जैसे ही एंटर करते हैं काफ़ी अच्छा ओपन एरिया मिल जाता है। गाड़ी पार्किंग कीजिए या इसको अपनी बैठक बनाइए, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। बाकी आप देख पा रहे हैं ये जो कमरा दिया गया है ये छोटा कमरा है थोड़ा सा, तो इसको आप अपना स्टडी रूम बना सकते हैं बच्चों के लिए। तो ये काफ़ी अच्छा एक रूम निकल कर आ जाता है, बिल्कुल मेन गेट के सामने आपको मिल जाता है। काफ़ी अच्छी रोशनी देखिए कमरे के अंदर दी गई है और खुला एरिया देखिए, ओपन एरिया काफ़ी अच्छा दिया गया है इसमें, जिसमें गाड़ी पार्किंग चाहे या फिर आप अपना ड्राइंग एरिया बनाना चाहें, लिविंग एरिया, वो बना सकते हैं। टॉयलेट बाथरूम अटैच मिल जाता है। ऊपर तक सात फुट का टाइल वर्क दीवारों पर आपको देखने को मिलने वाला है। किचन आप देख पा रहे हैं, किचन का काम अभी यहाँ पर चल ही रहा है। मॉड्यूलर किचन बना के दी जा रही है। इसके अंदर भी आप देख सकते हैं क्वालिटी जो यूज़ की गई है वो काफ़ी शानदार की गई है। कमरों का साइज़ देखिए, लगभग 11 बाय 12 का कमरा ये वाला रहने वाला है। प्रॉपर विंडो दी गई है वेंटिलेशन के लिए, चौखट और विंडो सब लोहे की रहने वाली है। वेंटिलेशन प्रॉपर मिलेगा हर कमरे के अंदर, बाथरूम में, किचन में, पूरे मकान में प्रॉपर वेंटिलेशन है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं अभी तो लाइट भी नहीं है, लेकिन उसके बावजूद भी कितनी रोशनी है। एक कमरा ये मिल जाता है, इसके अंदर भी ग्यारह बाय बारह का आपका डायमेंशन रहेगा। और इसके अंदर आप देख पा रहे हैं अलमारी का स्पेस दिया गया है और प्रॉपर यहाँ पर अभी शीशा लगाया जाएगा तो प्रॉपर बहुत शानदार ये लुक देने वाला है। ये थोड़ा सा स्पेस आपका रहने वाला है, इसके अंदर आप अपनी पेंटिंग लगा सकते हैं, कुछ भी अपने अकॉर्डिंग आप चेंजेस कर सकते हैं इसके अंदर। सीढ़ियों पे आप देख पा रहे हैं सारा मार्बल का वर्क, एसएस की रेलिंग मिल जाती है। प्रॉपर्टी जो है ये फ्री होल्ड प्रॉपर्टी है, इंडिपेंडेंट मतलब कि ज़मीन भी आपकी रहेगी इसमें और छत भी आपकी रहने वाली है। और छत पे आप बना सकते हैं मकान, तीन मंजिल और ऊपर बनाया जा सकता है। आसपास का एरिया आप एक बार देख लें तो ये देखिए काफ़ी अच्छा मकान है, पिलर पे बना हुआ है। ये देखिए पिलर भी आपको नज़र आ रहा है, पूरा मकान पिलर पे ये बना हुआ है। आसपास बहुत फैमिली है दोस्तों, बिजली पानी जैसी सारी फैसिलिटी आपको मिल जाती है। हाई राइज देख सकते हैं सामने आपको नज़र आ रहे हैं, तो बहुत फैमिली यहाँ पे ऑलरेडी रह रही हैं। अगर हम लोकेशन की बात करें तो ये Mansarovar Park कॉलोनी है जो कि नगर निगम गाज़ियाबाद में आती है। और लाल कुएँ से अगर डिस्टेंस की बात करें तो एक से डेढ़ किलोमीटर की दूरी रहने वाली है।
और 20 फीट की रोड सामने मिल जाती है और साइड में मिल जाती है। मेन रोड जो रहने वाली है 30 फुट और 40 फुट की रहने वाली है। आप इसमें 20 परसेंट दे के शिफ्ट हो सकते हैं, बाकी 80 परसेंट का लोन हो जाएगा। 20 परसेंट जो कीमत रहने वाली है इसकी रहेगी आठ लाख रुपए में शिफ्ट हो जाइए, बाकी आपका लोन हो जाएगा। आप हर महीने किस्त दे सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए कॉल कर लें।